लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हराने के लिए विपक्ष ने गठबंधन बनाया था, लेकिन गठबंधन में इसके पहले ही लगातार कलह चलती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस कार्यालय पर आज एक पोस्टर लगाया गया जिसमें यह कहा गया कि Samajwadi party से गठबंधन ना करें, 1990 की गलती को ना दोहराएँ। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं जयवीर सिंह। सर, आज एक पोस्टर लगाया गया 27 में rahul gandhi को लेकर, अजय राय को लेकर और एक Samajwadi party को भी लेकर लगाया गया कि Samajwadi party का UTTAR PRADEsh में कोई जनाधार ही नहीं है। तो इतनी ये जो कलह चल रही है सर, इसको किस तरीके से देखते हैं आप?
देखिए, आप जानते हैं कि दोनों का वोट बैंक लगभग एक है। उसी को हथियाने के लिए, अपने पक्ष में लाने के लिए, उसको अपने पाले में खींचने के लिए लगातार खींचतान शुरू हो गई है। मैं समझता हूँ कि मैंने शुरू में भी कहा था कि बेमेल गठबंधन है, जहाँ कोई समझ नहीं, कोई सोच नहीं, एक रणनीति नहीं, केवल आदरणीय मोदी जी को हटाने के नाम पर ये बनाया हुआ गठबंधन ज्यादा स्थायी रूप से टिकने वाला नहीं है और लोकसभा का चुनाव आते आते ये निश्चित रूप से बिखरने का काम करेगा।
अच्छा, कांग्रेस पार्टी जो है सर वो आजम खान से नजदीकी बढ़ा रही है। आज अजय राय जो है वो मिलने जा रहे हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णम ने भी mayawati को न्योता दिया कि आप जो है विपक्ष के गठबंधन में शामिल हो जाइए, लेकिन Samajwadi party से दूरी बना रही है। इसको आप किस तरीके से देखते हैं, अगर आजम खान की आज मुलाकात को लेकर भी बात करें?
देखिए, आजम साहब का ये माना जाता है कि मुस्लिम में अच्छा प्रभाव है और आजम खान साहब के प्रति मुसलमानों का कहीं ना कहीं झुकाव या हमदर्दी है। ये मानते हुए कांग्रेस का प्रयास है कि उस हमदर्दी को, उस आत्मीय भाव को अपनी ओर आकर्षित करके मुस्लिम वोट अपनी ओर खींच लें, या आजम साहब की जो सपा से नाराजगी पूर्व में भी दिखाई देती रही है, वो कहीं ना कहीं दिल से कुरेद के सीधा कांग्रेस अपने साथ जोड़ने का काम में सफल हो जाए। ये प्रयास कांग्रेस का मुझे लगता है उसी परिप्रेक्ष्य में ये आज का जो एक प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस जा रहे हैं, इसके पीछे यही मंशा रही होगी। इसको चूंकि आप देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश को लेके पहले टीका टिप्पणी और बड़ा तीखी तल्ख टिप्पणी एक दूसरे के प्रति हुई है, ये दूसरा मुद्दा इशू हो गया। इसका मतलब साफ है कि अंदरूनी कहीं ना कहीं खींचतान इनकी कायदे से शुरू हो गई है। अब विषय ये है कि ये इनका अपना आपसी विषय है जो चलता रहेगा, जिससे हम लोगों का कोई लेना देना सरोकार नहीं है। लेकिन आज ये सब UTTAR PRADEsh की पूरी जनता और देश की जनता देख रही है कि आईएनडीआईए का गठबंधन अपना असली मूल स्वरूप लेने से पहले ही बिखरने का काम शुरू हो गया है। देश निर्णय ले चुका है कि तीसरी बार मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाने का काम जनता करेगी। देश को पता है, देश की जनता को पता है कि देश की प्रगति, देश की तरक्की, देश का आत्मनिर्भर बनाने का संकल्प, ग्लोबल लीडर बनाने का संकल्प, दुनिया की पांचवी से अर्थव्यवस्था बना चुके हैं, तीसरी अर्थव्यवस्था बनाने का संकल्प को यदि पूरा करना है, भावी पीढ़ी का भविष्य उज्जवल करना है, तो इस समय आदरणीय मोदी जी के अलावा कोई विकल्प नहीं है। इसलिए पूरे देश की जनता एकजुटता के साथ 2024 में प्रचंड बहुमत के साथ मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाने का काम करेगी और ये लोग आपस में उलझते, लड़ते, भिड़ते स्वयं ही गठबंधन के तोड़ मोड़ के खत्म कर लेंगे।
ये कहा जाता था सर मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। अब तो तारीख भी सामने आ गई है 22 जनवरी की, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या में पहुंचेंगे, प्राण प्रतिष्ठा का समारोह। बताया जा रहा है कि एक ऐतिहासिक कार्यक्रम होगा, एक भव्य कार्यक्रम होगा, तमाम साधु संत पहुंचेंगे, विदेशी जो साधु संत हैं वो भी पहुंचेंगे। तो क्या एक सर पूरी आप लोगों की तैयारी है?
देखिए, पहले तो सनातन संस्कृति के मानने वाले उन सभी विश्व भर के सनातन लम्मियों को बहुत बहुत बधाइयाँ, शुभकामनाएं कि पाँच छह सालों से ज्यादा संघर्षों, बलिदानों, त्यागों के बाद आज 22 जनवरी की तिथि जो तय हुई है, जिस दिन भव्य और दिव्य राम भगवान श्री राम का मंदिर लोकार्पित होने का काम आदरणीय प्रधानमंत्री श्री मोदी के कर कमलों से संपन्न होगा। ये तो पुनीत अवसर पर सभी को व्यापक रूप से तैयारियों का जिम्मा जो दिया गया है उस पर काम चल रहा है। प्रदेश सरकार अपने जो भी विभिन्न कार्य हैं वो पूरा कर रही है। ट्रस्ट और न्यास के लोग अपने दायित्व को निभाते हुए अपनी तैयारियों के पूरी तैयारी कर रहे हैं। भारत सरकार की कई परियोजनाओं पर भी वहाँ काम हो रहा है। सब लोग मिलकर के प्रयास ये है कि 22 जनवरी जब इसका लोकार्पण का कार्यक्रम हो भगवान श्री राम मंदिर के, उससे पहले पहले अयोध्या को भव्यता, दिव्यता, अलौकिकता देने के लिए ज्यादातर परियोजना पर पूर्णता आ जाए या जो पूर्णता नहीं हो सकती है तेजी से काम करते हुए वहाँ ये प्रयास हम कर रहे हैं किसी भी प्रकार की कोई असुविधा देश और दुनिया से आने वाले श्रद्धालुओं को न हो, इसके लिए उनके ठहरने की, उनको रुकने की, उनके पार्किंग की, खाने की, पीने की सारे संसाधन और सुविधाएं चाक चौबंद रहे, ये पूरा प्रयास किया जा रहा है। और हर एक श्रद्धालु को जब वो अयोध्या में इस अवसर पर पधारे तो उसको महसूस हो कि हम भगवान राम की त्रेता युग की अयोध्या में आए हैं, जो अलौकिक अयोध्या, भव्य अयोध्या, दिव्य अयोध्या दिखाई पड़े, ये हम लोग प्रयास कर रहे हैं।
तमाम साधु संत भी आएंगे, विदेशी पर्यटक भी आएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। विपक्ष को भी आप लोग न्योता देंगे, rahul gandhi हैं, mayawati हैं, Akhilesh yadav हैं, क्या इनको भी आप लोग बुलाएंगे?
ये ये जो भी कार्यक्रम हो रहा है उसमें आमंत्रित किसे करना है, नहीं करना है, किस किस को उनके अपने करना है, ये न्यास और ट्रस्ट के लोग कर रहे हैं। इसमें सरकार की कोई भूमिका नहीं है। सरकार अपना काम करेगी कि जो भी लोग आए उनको संसाधन, सुविधाएं, उनको कोई दुख तकलीफ न हो, उनको किस वो न हो, सर, उनकी संरक्षा सुरक्षा चाक चौबंद रहे, ये सारी व्यवस्था करने का काम सरकार का है और सरकार करेगी। बाकी काम न्यास का, ट्रस्ट का है, वो लोग अपना करेंगे, किसको बुलाना है, नहीं बुलाना है, क्या करना है, ये उनका दायित्व है।
ठीक है, एनसीईआरटी की सर किताबों में कल ये एक ऐतिहासिक बदलाव का निर्णय लिया गया कि अब जो है आ, इंडिया की जगह वहां पर भारत पढ़ा, पढ़ा जाएगा। कैसे देखते हैं आप इस फैसले को और आपको लगता है कि हाँ इंडिया को पीछे छोड़ देना चाहिए और जहां पर भी इंडिया लिखा गया है अब वहां पर भारत ही होना चाहिए?
देखिए, मुझे लगता है कि अच्छा निर्णय है, क्योंकि मूल नाम भारत था, पंद्रह सौ शताब्दी के आसपास अंग्रेजों के प्रयास से इसको जोड़ने का काम हुआ। हालांकि ये ठीक है कि संवैधानिक व्यवस्था में Bharat means India, India means Bharat ही है, उसको कोई हम लोग चेंज नहीं कर रहे हैं। लेकिन भारत को प्राथमिकता देना ये भारत की आत्मा को मूल स्वरूप में राष्ट्रीय भावना तो ओतप्रोत करने वाला है। निश्चित रूप से जब भारत होगा तो भारत के प्रति एक आत्मीय भाव बढ़ेगा, राष्ट्र प्रेम बढ़ेगा, एक भावनात्मक रूप से जुड़ा होगा और नई पीढ़ी को एक नया संदेश देश प्रेम का, राष्ट्र प्रेम का जा सकेगा, ऐसा मेरा मानना है।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री जयवीर सिंह हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट एस के वर्मा के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.